नमस्कार। India ware house expo 2024 Delhi के अंदर, इस पार्ट के अंदर मैं आपको दिखाऊंगा कन्वेयर roller, Conveyer Belt. इसके अलावा कुछ आपको जैसे कि थो, थोड़ी बहुत मैं फोर्कलिफ्ट का भी एक आधा आइटम दिखा दूंगा। ये सबसे पहले ये हो गया आपका कन्वेयर रोलर। इसके ऊपर देखिए, ये रोलर के ऊपर है ये कन्वेयर सारा के सारा, और ये जितने भी पैकेट आ रहे हैं, कार्टून आ रहे हैं आगे से, ये एक अलग-अलग डायरेक्शन में जा रही है। ये मतलब कि अलग-अलग डायरेक्शन होते हुए अपने रूट को पकड़ रहे हैं। आपको मतलब जिस किसी भी डायरेक्शन वो अपने जैसे जिस हिसाब से कमांड दे रखे हैं, जिस हिसाब से उन्होंने टैग लगा रखे हैं, उस डायरेक्शन को ऑटोमेटिक वो चले जाते हैं। और चाहे वो स्टैकिंग पॉइंट पे जाना हो या फिर लोडिंग पॉइंट पे जाना हो, इस तरीके से वो अपने अपने हिसाब से वो आगे की ओर बढ़ते हुए निकल जाते हैं। तो ये ये कंपनी इनका ये डेमो डिस्प्ले है यहाँ पे, India ware house expo 2024 Yashobhoomi के अंदर। तो ये बहुत ही डेवलप तरीके से, मतलब कि बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पे डिस्प्ले डेमो दिया गया है। बहुत सारे कंपनियाँ आए हुए हैं। मेरा एक ही मकसद है, जैसे कोई भी मेरे वीडियो को देखे देखेंगे तो इसमें क्या है, आपको कई सारे कंपनियों के कंपनियाँ जो जिन्होंने यहाँ पे लगा रखे हैं उनके मैं डिस्प्ले को या जो भी इन्होंने जो लगा रखे उसको मैंने शो अप किया हुआ है। ये नहीं कि एक ही कंपनी को किया हूँ, मैं मैक्सिमम कंपनियों को कवर किया हूँ और हर एक कंपनी में थोड़ी सी कोई ख़ास टाइम नहीं लगा रखा हूँ, जहाँ से कि वीडियो भी मतलब कि कोई ख़ास लंबे ना हो जाए। इससे क्या होगा, मान के चलिए इन फ्यूचर कभी अगर आपको आ, कोई इस इसके रिलेटेड कोई रिक्वायरमेंट डेवलप हो तो आप एक एक मतलब कि आपको चूज़ करने के लिए, थोड़ी सी शॉर्टलिस्ट करने के लिए आसानी हो जाएंगे। ये एक और अनदर कंपनी है। तो मैं कोशिश यही करूँगा कि हर एक कंपनी का मैं आपको बिजनेस कार्ड हो, ब्राउज़र हो, जो भी हो वो मैं आपको एक बार शेयर ज़रूर करूँ, इससे आपको कन्वीनियंट हो स्क्रूटनी करने के लिए। ये देखिए, ये Conveyer Belt का इन्होंने डिस्प्ले डेमो दिया हुआ है। और ये एक आपका लिफ्ट लिफ्ट मतलब कि जो सामान उठाने के लिए इसके बीच में ये मैं बोला चलो इसको भी एक कैप्चर ही कर लेते हैं, क्योंकि हाइट काफ़ी ज़्यादा दिया हुआ है इसका भी, तो मैंने इसलिए इसी के बीच में ये वीडियो को भी कैप्चर कर लिया। तो अच्छा लगा तो मैं चलो ठीक है कोई बात नहीं। तो इनका भी मैं आपको स्कैनर अब स्कैन मतलब कि फ़ोटो में शो कर रहा हूँ, अगर कोई इंक्वायरी हो तो स्कैनिंग स्कैनिंग कर सकते हैं।
तो ये एक तरीके से बहुत ही बढ़िया जो एक्सपो हो लगा रखा है यहाँ पे, बहुत ही अच्छा हो गया। एक मतलब कि कौन सा कंपनी का किस तरीके का इनका प्रोडक्ट है, अगर क्योंकि आज के टाइम पे देखिए वेयर हाउस एक basic necessity for an small मतलब स्मॉल टाउन में नहीं बोलूँगा मैं, बड़ा छोटा हर किसी के टाउन के बाहर एक वेयर हाउस हो, अंदर हो, कहीं पे भी हो, वेयर हाउस एक मतलब कि बहुत ही ज़्यादा एक बेसिक डेवलपमेंटल रिक्वायरमेंट के हिसाब से निकल के आ रहा है आज के टाइम पे। और वेयर हाउस के अंदर अगर ये सारे मैकेनिज्म लगा दिए तो आप ये मान के चलिए कि आपके एक्सपेंडिचर कॉस्ट बहुत ही कम आ जाते हैं। मतलब कि each and everything will be carry carry out automatically through machine itself. ये देखिए, ये एक हो गया आ, क्या बोलेंगे इसको, मतलब कि सर्कुलर बोलेंगे या इसका वर्ड एक्चुअली मेरे को अभी मेरे ध्यान में नहीं आ रहा है। चलिए कोई बात नहीं, मैं इनका कार्ड आपको शेयर कर रहा हूँ। तो बहुत ही आज के टाइम का बहुत ही अच्छा एक वो हो गया। और ये एक अनदर कंपनी है और इन्होंने भी अपना प्रोडक्ट को बहुत ही ये देखिए यहाँ से टैग लगा के जैसे कि कोई सा भी मटेरियल डाल दिया, ये मान के चलिए इस सेगमेंट में नहीं आया तो रिजेक्ट रिजेक्ट होकर दोबारा इधर आ गया, यानी कि वो दूसरी तरीके से ये ऊपर स्कैनर लगा रखा है इन्होंने, ये ताकि जो वहाँ पे जो टैग लगा हुआ है उसको एकदम से रीड कर लेंगे वो, फिर वो मतलब ऑटोमेटिकली वो ये देखेंगे कि किस डायरेक्शन में जाएंगे ये बॉक्सेस, लोडिंग पॉइंट की तरफ जाएंगे या फिर किसी दूसरी डायरेक्शन की तरफ जाएंगे, इस तरीके से सारा मतलब कि एक हिसाब से जो स्क्रूटनी वाला काम है वो इसी पॉइंट पे ही हो जाता है। ये देखिए ये ऐसे फोटो हो गया, अभी ये एक्सेप्ट होके आगे चला गया। आगे जाने के बाद में ये अलग-अलग पॉइंट में ये, ये इधर को आ गया अपने तरफ, इस तरीके से वो उधर को चले जाएंगे, कोई इधर को, अलग-अलग पॉइंट के ये एक, एक जस्ट एक डेमो दिया गया है। इसके अलावा कई सारे पॉइंट भी होंगे जिसको कि मतलब अ, काम करने में कन्वीनियंट हो जाते हैं। ये आगे देखते जाइए, कोई इधर कोई उधर, अलग-अलग, ये उधर चला गया, इस तरीके से मतलब वो आगे से ही स्कैनिंग होके आ गया और यहाँ पे अपना डायरेक्शन ले लिए इस तरीके से। तो यहाँ पे हालांकि डेमो के लिए मतलब सेमी कार्टून को वो अपना कर रहे हैं, इससे हमारे को ये पता लग गया कि मतलब ये किस तरीके से वर्किंग करते हैं। ये उधर चले गए। तो इनका ये और भी प्रोडक्ट है, ये, ये, ये वाले प्रोडक्ट भी हो गया इनका, जो सर्कुलर वे में ऊपर से नीचे या फिर नीचे से ऊपर तक जाएंगे और फिर कहीं स्टेकिंग पॉइंट में, ये देखिए अंदर को देखिए, ये मतलब कि लिफ्ट, लिफ्ट की तरह ऊपर चला गया, ये ऊपर चला गया, मतलब कि इतना कन्वीनियंट, इतना आराम हो गया काम करने के लिए। तो मैं ये इनका विजिटिंग कार्ड शेयर कर रहा हूँ आपको।
मतलब कि एक बार इनिशियल कॉस्टिंग थोड़ी सी ज़्यादा होता है, लेकिन बाद में क्या है वो कॉस्टिंग एक हिसाब से देखा जाए बहुत ही कम हो जाते हैं। और प्लस मतलब कि बहुत सारे मतलब कि काम करने के लिए बहुत ही आराम हो जाते हैं। ये एक अनदर कंपनी है। तो मैं जितना हो सके मैक्सिमम कंपनी यहाँ पे कवर कर रहा हूँ so that one can feel easy for selection purpose. और ये एक हाई स्पीड डोर का एक कंपनी और मुझे दिखाई दिया, मैं बोला चलो इसका भी एक वीडियो ले लेता हूँ। और इनका भी मैंने आपको मैं ब्राउज़र से मतलब ये बिज़नेस का शेयर कर रहा हूँ। तो बहुत ही अच्छा अच्छा ये मतलब कि एक्सपो लगा हुआ है। और मैं ये इनफैक्ट ये बोलूँगा कि मतलब कि डेवलपमेंटल का एक बहुत ही मतलब कि गुड एग्जांपल है। तो वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत थैंक यू।